देखे, देश की एक्ता के लिए और देश में एक विधान, एक सम्विधान, एक निशान, एक कानून लाने के लिए, अगर साफ दिल से देश के हित में कोई कानून लाने की बात होती है, तो उस पर सोचना पड़ेगा, उस पर हम सोचेंगे, उसका हम स्वागत भी कर सकते हैं ये तीसरी वार सत्ता पाने के लिए उठा जा रहा है। सब बीजेपी हिंदु मुस्लिम का नारा लगा रही है और कई जगा धंगयों पसाती हो रही है। मनिकोर के बात करें हैं और ज़स्टेट के बात करें हैं तो क्या लगता है जो चौदिस में। बीजेपी मुसल्मानों को हिंदुस्तान ही नहीं मानती। मुसल्मानों को गाली देना बीजेपी के नेताओं का फैशन बन गया है। इसलिए ये सब चीज़ें उठाई जा रही है। सब कुछ राजिति जन्दीश के खिनाप आ रहे हैं उनिफॉर्म सिविल कोड का अभी मसौदा तयार नहीं है। अभी प्रारूप तो तयार है नहीं है। तो मुझे लगता है उनिफॉर्म सिविल कोड का हववा दिखा करके बीजेपी फिर दोहजार चॉविस का चुनाप जीतना चाहती है। बीजेपी ये चाहती है कि सारा विपक्ष उनिफॉर्म सिविल कोड के विरोध में खड़ा हो जाए। और ये देश की जनता को कहेंगे कि देखो साब हम तो देश को एक करना चाहते थे ये देश दुरही लोग हैं। बीजेपी बहुत चालू पार्टी है। इसके चक्रवहू को समझना आसान नहीं है। बड़ा मुश्किल है। लेकिन अब क्या करें देश इनके चक्रवहू में फस गया। देखे ये मदारी के तरह डुगडुगी बजाते हैं। और देश की जनता को बंदर समझते हैं। अब 2024 में देश की जनता को फैसला करना है कि वो बंदर है। या जागरूख मत दाता है जो इस देश का भविश्ट तै करेगा। ये फैसला जनता को करना और जनता जनारदन होती है। सर आपने तूट किया जिसमें कहाएगी आम आदम बाटी में कहाएगी जिल्ली और पंजाब खोड़ दो। अखिलेश ने कहा है उस पर देश फोड़ दो नमता बैने जी कहती है बंगाल चुछ इससे क्या समझाना चाहते हैं। देखिए मैंने कुछ नहीं कहा है जो लोग कह रहे हैं मैंने वही बात को थोड़ा सा इस पश्ट करके कहने की कोशिश की है। मुझे लगता है कि दलों को जोड़ने से पहले दिलों का जोड़ना जरूरी है। अगर हम दिलो को नहीं जोड़ पाएंगे तो दलों को जोड़ने से कुछ नहीं होगा मुझे लगता है कि रीजिनल पार्टीज की नियत साफ नहीं है रज्यों के जितने भी बड़े नेता हैं हमारे सभी हमारे बहुत ही प्रेमी हैं और सभी बहुत अच्छे बड़े कद्दावन नेता हैं लेकि मुझे लगता है कि उनका जो पहला उद्देश है वो मोदी को हटाना नहीं है कॉंग्रेस को हटाना है अब बताईए समाजवादी पार्टी कहेगी साब यूपी छोड़ दो अजय ता उन्हें बोली दिया दिली पंजाब छोड़ दो, केसी आर कहेंगे तेलंगा ना छोड़ दो, स्टालिन कहेंगे तमिलनाडू छोड़ दो तो कॉंग्रेस कहां जाएं? कहां जाएगी? मुझे बताओ, ये विपक्षी एकता है या कॉंग्रेस मुक्त भारत का नया स्वरूप है? ये कोई नया फर्मूला है क्या? बीजेपी कहती है कॉंग्रेस मुक्त भारत बनाएंगे, कॉंग्रेस मुक्त भारत नहीं बन पाया, तो जो काम बीजेपी ने करना चाहा और बीजेपी नहीं कर पाई, अब वो हमारे मित्र करना चाहते हैं, तो मुझे लगता है कि दलों को जोडने से पहले हमें दिलों को जो सारी विपक्षी पार्टियां एक जगे आएं और सब मिलकर के नरिंदर मोदी जी की स्ताना शाही के खिलाफ लड़ाई लड़ें लेकिन हो कहा रहा दिख तो नहीं रहा है मंच पे आते हैं तो हम एक दूसरे के हाथ पकड़ के हाथ खड़े करके कहते हम साथ हैं हम साथ साथ हैं और जब हम डाइंग रूम में बैठे होते हैं तो कहते हैं साब हमें कॉंगरिस खतम करनी है कोई कहता हमें आदमी पार्टी खतम करनी है कोई कहता हमें समाजबादी पार्टी खतम करनी है एक डूसरे के उपर अधीरणजन Чौधरी कहते हैं कि मम्ता दीदी जो है वो बीज़े पी की बी टीम है मम्ता दीदी कहती है अधीरणजन चौधरी बीज़े पी के दलाल है तो यह सब क्या हो रहा है? यह तो मुझे लगता рायता बिखरा हुआ सा रहता है